जैसे राम दोस्तों हमारे यूटूब चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों मैं हूँ सुमित आज हम बात करते हैं दोस्तों सीलिंग फैन के बारे में हमने सीलिंग फैन जो है वाइनिंग किया इसको वाइंडिंग करने के बाद क्या होता जब हम इसको चेकिंग करते हैं इसकी टेस्टिंग हम करते हैं तो क्या निकल गाता है कि मोटर के अंदर मोटर के अंदर करन्ट आ रही है तो यह प्रोब्लम हमारे साथ अकसर होती है ठीक है तो इसला हम कैसे निवाइंड कर सकते किसी भी पंके के अंदर करण टारा है चाहिए नया पंका हो चाहिए पुराना पंका हो यह वाइंडिंग के बाद जातर यह प्रोब्लम देखने को मिलती है तो देखिए पहले हम रणिंग को चेक करते हैं तो रणिंग की कंटिनिटी प्रोपर बन रही है और रणिंग में एक तार हम लगा कर टेस्टर का जो हम यहां पर चेक करते बोडी में कोई नहीं बन रही है इसका मतलब में मायी रणिंग जो है बोडी से टच नjach अम स्टार्टिंग को टेस्ट करते तो स्टार्टिंगल में चैक करते तो देख से ड evaluating विह से भी यहां पर देखे बोडी में टेश्ट जो है जल रही यह बैटरिज वाला टेस्ट होताया अब सीरिज बलब का भी यूज्ड कर सकते हैं नलोग मल्तिमीटर का यूज्ड कर सकते हैं तो यहां पर दोस्तो हम को क्या मिला कि जो स्टार्टिंग के जो तार है या जो स्टार्टिंग की जो अंदर की जो कोईल है वो कहीं से टच होगी है इसमें अब टच कहां से होती है वो हम बता रहें आपको देखे दोस्तो हम जब मसीन से यहाँ पर को भरते हैं तारों को भरते हैं उसके बाद जब हम उपर के पेपर लगाते हैं तो कोई तार जो क्या होता यह जो तार होते हैं तो कुछ तार हैं इधर पेपर के नीचे से यहां से टच हो जाती है कोई तार दब जाता है नीचे हम पेपर पर अच्छे से लग गया है बट कोई तार नीचे की तरफ रह जाती है तो इस प्रोबलम के कारण करंट आता है तो हमें धीरे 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 जो है पंके को अब ऐसे करके धीरे धीरे के एक स्लोट को देखना है कि कहां से तार जो है हमारी दबी हो तो बहुत धीरे धीरे इसको जो है चेक करेंगे तो चेक करने का तरीका क्या आप टेश्टर ले लीजिए बार एक पेचकस ले लीज तो जब आप यहां से चेक करेंगे तो आपको जो है कुछ जो तार जो भी तार इसमें गड़बड कर रहा होगा टच हो रहा हो आपको दिखने लग जाएगा तो अभी तक तो में कुछ इसमें दिखानी है तो यह जो पेपर है आपके इनको भी बात के अच्छी से दबा लें तो हम इसको इसकी री चेकिंग कर रहे हैं जब हम पेपर डालते हैं कई बार हम जल्द बाजी में पेपर डाल लेते हैं तो इसमें थोड़ा सा यह हो जाता है गड़बड तो यहां तक दोस्तों ठीक है बड़ दोस्तों यहां पर हमको प्रॉबलम दिख गई है यह जो इसका एक तार जो है यहां पर टच हो रहा है नीचे की तरफ तो जो हम क्या करेंगे कि तर जो नीचे की तरप दबा हुआ है, उसको ऊपर की तरफ उठाएंगी, उसको बहुत ही प्यार सी उफर उठानाा है, तो आपको मैं दिखा दू precious देख सकते हैं, और ऐटो फोकस यह देख सकते हैं यहां यह जो तार है यह यहां पे ठाच हो रहा है यह तार है यह पेपर की नीचे खिसक गई ती दब गई थी इसके कान बोड़ी में तो यह क्रणट आने लगा तो इसको हम क्या करेंगी इस तार को पहले पेपर को निकाल ने के बाद या पेपर अगर आप उपर उठा ले तो भी काम चल जाएग़। सावधानी पूरक आपको जो है यह जो तार निकली हुई है इधर इसको उपर की तरफ कर देना सावधानी पूरक तो इसको तार को जब आप उपर उठा रहे हैं तो आपको ध्यान रखनी है दोस्तों कि तार टूटे नहीं और आपको बहुत ही सावधानी के साथ इसको उपर कि तरफ कर देना तो हम इसको उपर कर रहे ह演ा थो इतार जो हमने दोर्स दख एक सब्रक्राम के साथ क्यों के हम जल्द बाजी में या कई बार ऐसा है कि अंधेरे का टाइम हो था और अभर फेपर लगा देते हैं साम के टाइम या दुकान के अंदर सोभ के अंदर अंधेरा होता है तो महाँ पर यही प्रोब्लम देखने को मिलती तो यह करने के बाद हम हम टेस्टिंग करते दो बारा कर सकते हैं तो कैसा लगा हमारा वीडियो कमेट करके जरूब बताए और ये वीडियो पसंद आए लाइक करें दोस्तों सेर करें चैनल को सब्सक्राइब करें हम ऐसा ही वीडियो आप लोगों के लिए लाते रहेंगे फिर मिलेंगे जैन जै बारत जैसीर राम बंदे मात्रम